अखिलेश और केशव प्रसाद के बीच आरोप-प्रत्यारोप का सिलसिला थमने के बजाय और भी बढ़ गया। जी हां, भाजपा की कार्य समिति की बैठक के बाद से ही ये लड़ाई और भी तेज हो गई। केशव ने बैठक में संगठन को सरकार से बड़ा होने की बात क्या कही, अखिलेश यादव तो अपना आपा ही खो बैठे। जहां अखिलेश ने भाजपा को घेरते हुए एक्स पर लिखा कि तोड़फोड़ की राजनीति का जो काम भाजपा दूसरे दलों में करती थी, अब वही काम वह अपने दल के अंदर करने में जुटी हुई है। धीरे धीरे ये विवाद इस कदर बढ़ गया कि ये जुबानी जंग मोहरे तक जा पहुंची। अखिलेश यादव ने प्रदेश कार्यालय में आयोजित संविधान मान स्तंभ की स्थापना कार्यक्रम में कहा कि केशव प्रसाद मौर्य तो दिल्ली के वाईफाई का पासवर्ड है, मौर्य जी तो मोहरा है। आपको बता दें कि ये विवाद सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर केशव प्रसाद मौर्य ने अखिलेश यादव पर कांग्रेस का मोहरा बनने का आरोप लगाया, जिस पर आग बबूला हुए अखिलेश यादव ने केशव पर निशाना साधते हुए उनको डबल इंजन की सरकार में दिल्ली लखनऊ के बीच शिफ्टिंग करने वाला इंजन तक कह दिया। इस बीच एक दूसरे के बीच ये वार पलटवार का दौर चलता रहा। गजब तो तब हुआ जब केशव प्रसाद ने अखिलेश यादव को ताने मारते हुए एक्स पर लिखा कि कांग्रेस के मोहरा सपा मुखिया अखिलेश यादव जी 2027 में पराजय देखकर अनाप शनाप बयानबाजी कर रहे हैं। जनता से झूठ बोलकर 2024 में मिली सफलता से वह गुब्बारे की तरह फूल गए। उन्हें 2014, 17, 19, 22 में सपा की पराजय याद रखना चाहिए। साथ ही केशव मौर्य ने यह भी कहा कि अखिलेश मानसून ऑफर को 2027 में 47 पर जनता और कार्यकर्ता समेटेंगे। एक डूबता जहाज और समाप्त होने वाला दल जिसका वर्तमान और भविष्य दोनों ही खतरे में है, वह मुंगेरी लाल के हसीन सपने देख सकता है परंतु पूर्ण नहीं कर सकता। जिस पर लोकसभा में बजट प्रस्तुति वाले दिन एक इंटरव्यू में अखिलेश ने कह दिया कि सरकार गिरने के लिए मानसून ऑफर के बाद हम केशव को विंटर डिस्काउंट भी देंगे। आपको बता दें कि सपा प्रमुख अखिलेश यादव द्वारा यूपी के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य को मोहरा कहने पर यूपी के मंत्री संजय निषाद ने कहा कि समाजवादी पार्टी को सोचना चाहिए कि क्या वह कांग्रेस पार्टी का वाईफाई नहीं बन रही है, क्योंकि समाजवादी पार्टी का जन्म कांग्रेस पार्टी की नीतियों के खिलाफ लड़ने के लिए हुआ था। उन्हें पहले अपने बारे में सोचना चाहिए। ऐसे में अब ये देखना होगा कि दोनों पार्टियों के बीच चल रही ये जुबानी जंग कब थमेगी।